और 15 अगस्त को ही प्रधानमंत्री Narendra Modi ने लाल किले से योजना आयोग को खत्म करने का ऐलान किया था। अब खबर यह आ रही है कि योजना आयोग की जगह सरकार आठ सदस्यीय thinktank लाने की सोच रही है। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक अगले 15 से 20 दिनों में इसकी घोषणा हो सकती है। इस आठ सदस्यीय thinktank में एक अध्यक्ष और सात सदस्य होंगे, जिनमें से चार सदस्य स्थायी होंगे। आठ सदस्यीय thinktank में चार सदस्य सरकार से, जबकि चार गैर सरकारी होंगे। अर्थशास्त्र, सोशल सेक्टर और शिक्षा जगत के लोग इस पैनल में होंगे। इस thinktank की कमान प्रधानमंत्री Narendra Modi के हाथ में होगी। अगर पीएम इसकी अगुवाई न करना चाहें तो एक चेयरमैन की नियुक्ति कर सकते हैं। इस नए पैनल में राज्य सरकार का अहम रोल होगा। योजना आयोग ने 26 अगस्त को अपने पूर्व उपाध्यक्ष और सदस्यों की बैठक भी बुलाई है।